जब से फरीद कोट की मौडरन जेल अस्तित्व में आई है तब से ही विवादों के साथ इस जेल का चोली दमन का रिष्टा रहा है फिर चाहे ये विवाद लगातार होने वाली कैदियों की मौत का हो या फिर कैदियों को पीने योग्य पानी ना मिलने को लेकर हो इसी तरह ए जानकारी के मुताबिक जेल प्रशासन ने बिजली विभाग को करीब डेड़ करोड रुपे का बिल बकाया जुकाना है जिसके चलते बिल अदा ना करने पर बिजली विभाग द्वारा बिजली का कनेक्शन काट दिया गया परंतु जिला प्रशासन द्वारा इस मामली में सक्त रुख अपनाए हुए है और पूरा बिल वसूलने के मूड में दिखाई दे रहा है विजली विभा के अधिकारियों का कहना है कि अगर दिये गए निर्धारित समय में जेल प्रिशासंद्वारा बिल अदा नहीं किया गया तो पॉमनेंट तोर पर ही विजली कार दी जा हम झाल है और मौवच थे हम जारता हम एखिर नह चानए हो सब्सक् कारा झाल कोसितो पिल अंदओत समय के यह झाल प्रिए टार्सा के अगर भी जज़तिसा में झाल विजली你 झालि हो पॉ आखिते तो सक्त वउलीज आफ़ग कि और दा के दो सूबस्श्त है में पॉर Sullivan दो